अयोध्या में 22 जनवरी को रामलला की Prana Prathista का कार्यक्रम होना है, जहां दिल्ली के cm arvind kejriwal शामिल नहीं होंगे। सीएम केजरीवाल ने कहा कि ram mandir की Prana Prathista का फाइनल निमंत्रण उन्हें नहीं मिला है। केजरीवाल ने कहा, मुझे श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की तरफ से एक पत्र जारी हुआ है, लेकिन मुझे बताया गया था कि Prana Prathista समारोह को लेकर निजी निमंत्रण भी भेजा जाएगा, जो अभी तक नहीं मिला है। सीएम केजरीवाल ने माता-पिता और पत्नी के साथ 22 जनवरी के बाद अयोध्या जाने का कार्यक्रम बनाया है। केजरीवाल ने कहा, मेरे माता-पिता भी अयोध्या जाना चाहते हैं। सुरक्षा कारणों की वजह से एक निमंत्रण पर सिर्फ एक ही शख्स को वहां जाने की मंजूरी दी गई है। इस वजह से मैं 22 जनवरी के बाद ही अयोध्या जाऊंगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि Prana Prathista कार्यक्रम का व्यक्तिगत निमंत्रण नहीं मिलने से उन पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। उनके माता-पिता की रामलला के दर्शन करने की बहुत इच्छा है, लिहाजा वो अयोध्या सहपरिवार जाना चाहते हैं। अभी एक व्यक्ति को ही अयोध्या जाने की इजाजत है, इस कारण वो 22 जनवरी को Prana Prathista होने के बाद ही अपने माता-पिता, धर्मपत्नी और बच्चों के साथ रामलला के दर्शन करने अयोध्या जाएंगे। वहीं ram mandir की Prana Prathista को लेकर देश में सियासत भी जारी है। कांग्रेस और आप सहित विपक्षी पार्टियों का आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश कर रही है।